भारत की महान पपॉरानि कथाओं का संगर सबस्राइब करें भक्ती कथा ओ नामश्यवा ओ नामश्यवा प्रती शांत हो जाओ विलाप न करो होनी कभी अन्होनी नहीं हो सकती जो हुआ उसे स्वीकार करो भे देवेश्वर किंदु कि सप्राथ का दंध हमें मिला है देवराजिंद्र और देवगन के कहने पर कामदेव ने अपर पुष्पांच चलाया और आपकी समाधी भंग की इसमें हमारा कोई स्वार्थ नहीं था देवगण की दुर्दशा समाप्त करने के लिए हमने उनकी सहायता की और हमारी दुर्दशा हुई ऐसा क्यों? ऐसा क्यों प्रभू? यह बोले नाथ, मुझ पर दया करो मृत्यु काभिशा भोगने का समर्थ मुझ में नहीं है कामदेव को जीवित कर दो, मैं उसके बिना नहीं जी सकती मुझ पर दया करो प्रभू, कामदेव को जीवित कर दो देवादी देव, देवादी देव, कामदेव नेरा प्राद है कामदेव ने तो हम देवताओं के कल्याण के निमित आपके और देवी पार्वती के मन में अनुराग उत्पन्ने किया था काम देव को शमा कर उसे पुनर जीवित करें देवादी देव उसे पुनर जीवित करें विधी का विधान अटल होता है वो चाहे देव हो देवी हो दानव हो मानव हो हर किसी को अपने किये कर्मों का फल दुखत नहीं पडता है है बूलेश्वर क श हम साम देव को क्षमा कीजिए उसने जो कुछ किया वह स्वार्त की नहीं परमारत की भावना से किया है इसलिए उसका अपराद क्षम्य है। हे भोलेश्वर्ण कामधेव को पुनर जीवित कीजिए, उसकी पत्नी रती पर दया कीजिए। हाँ भगवन, रती पर अपनी दया कीजिए। कामदेव को पुनर जीवित करें। ऐसी हमारी आपसे विनमुर प्राथना है। हे बोले ना तुझ यदि आपने कामदेव को पुना जीवत नहीं किया तो मैं भी अपने प्रांट याग दूँगी यही प्रांट याग दूँगी हमारी समाधी भंग करके हमें योग से भोग की दिशा में ले जाने के दुश्कर में तुम कामदेव की सभागनी रही हूँ जो कुछ अनर्थ हुआ उसका परिणाम कामदेव ने भोगा कुछ अंश तुम्हें भी भोगना होगा हे बोलेश्वर मैं आपसे दया की बिक्षा मांग रही हूं और आप दंड की व्यवस्ता कर रहे हैं दंड की व्यवस्ता तो हो चुकी है रती अब तो प्राइश्चित करने की व्यवस्ता शेश है करूंगी भोलेनाथ मैं प्राइश्चित करूंगी तो सुनो रती तुम्हार पति कामदेव हमारे तीसरे नेत्र की जुवारा से भिस्म भूत होकर भी मृत्यू को प्राप्त नहीं हुआ है वह हमारी कृपा से पुनर जिवत हो चुका है वह लौकिक नेत्रों से दिखाई नहीं देगा वह जीवित होते वे अंग रूप में देखा नहीं जा सकेगा वह अनंग हो चुका है मनमत अब वह सर्शरीरी नहीं और शरीरी हो चुका है अब वह अनंग और मनोज के नाम से जाना जाएगा क्या होगा प्रापत करे भगवत रायशित होगा रती मैं प्राशित करूंगी परकन कि इतना कठोआ न बनाएए ब्रायशित का व्यवस्था दुशकर्म करने वाली के प्रते लिगश्चा से नहीं होते रती यदि आपक्रिपार करोना करके मेरा और मेरे पती का अपराथ शमा कर दें, तो मुझे मेरा पती पूर्ण शरी रूप में प्राप्थ हो जाएगा। अवश्य हो जाएगा, किन्तु अभी नहीं। फिर का प्रभू। तुम्हें द्वापर युक तक प्रतीक्षा करनी होगी। द्वापर युक तक? हाँ, द्वापर में कामदेव, भगवान श्री कृष्न के पुत्र, प्रद्यूम के रूप में जन मिलेगा, और वो तुम्हें पती रूप में प्राप्थ होगा। धेरज धरो रती, भगवान श्रीव ने जो कुछ तुम्हें कहा है, सत्य अवश्य होगा। द्वापर में तुम्हें कामदेव, पुन्ह प्राप्थ होगे। नारायन, नारायन। रती रती सत्य तो यह है कि मैं तुम्हारा प्रादी हूँ। कामदेव मेरी साहता के लिए ही प्रैत्नशील थे। और उनकी यह गति हुई। देवराज, आपकी दुरगती देखकर स्वामी स्वैम आपकी साहता के लिए आये थे। इसमें आपका क्या दूश। कौन जानता था कि यह परिणाम होगा। विधी के लेख को जान भी कौन सकता है। अब तो मेरा केवल एकी सहारा है। प्रियक काम की यह भस्मा। हुआ। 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 और क्या होना था। यही होना था। आर का सुर से टकराएगा काम देल। तो यही होगा। यही। हुआ। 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 तू समस्ता था। कि आपने पुष्ववाम से तू शिववा का चक्र चलाएगा। शिव पुत्र पुत्पन्न होगा, तो मेरा वज़ घरेगा, और मैं मारा जहूंगा सारा जगत जानता है कि कौन मारा गया अब शिव पुत्र पुत्पन्न होनेगा प्रस्ट नहीं नहीं उड़ता और प्रम्मा के बरदान अनुसार, अब मैं अमर हूँ, मुझे कोई नहीं मार सकता, कोई नहीं सिना पती, क्या कोई मुझे मार सकता है नहीं मावली, जिसको मरना होगा, वही आपको मारने की बात सोचेगा तो हो जाए इस प्रसन्नता के उसर पर, कुछ आनन, कुछ रंग, कुछ तरंग आग क्या करें मावली तो जाओ, ले आओ इंद्र की बंदी अपसराओं को, जो कामदेव के मरन पर आसु बहा रही है काहो नहीं, कि हमारे सामने नित्त करें, जाओ, जो आ क्या मावली मदिना कामदेव के भस्म होने से, तार का सुरस्वयम को निश्कन तक हुआ माँकर प्रसन्नता से मदिरावा नृत्थि में डूप गया वो इस अमिट सत्य को भूल ही गया, कि पक्ष में एक घटना के घटित होने से, विदिका घटना चक्र कभी रूपता नहीं कामदेव के भस्मी भूत होने से, पार्वती की साधना और उसके द्रण निश्चे में तनिक भी अंतर नहीं पड़ा प्रत्युत वुह और अधिक द्रण संकल्प से तपस्विनी का परिधान धारण कर हिमालय राज के संभुख आ गई पुत्री पार्वती और तपस्वनी के वेश में हाँ पिता श्री आपकी ये पुत्री तपस्या पर ना चाहती है पुत्री मुझसे ना तो तुम्हारा इवेश देखा जा रहा है और ना तुम्हारी अच्छा सुनीगा रहेगे यदि पिता होकर आप मेरे मन की बात नहीं सुनेंगे तो फिर कौन सुनेगा मुझे तपस्या की आग्या दे पिता श्री काम देव के भस्म होने के पश्चात अब शिव अरादना का क्या अर्थे पुत्री सब व्यर्थों का मेरी बात मनो मैं तुम्हारी लिए किसी योग्यवर को खोज कर तुम्हारा उससे विवा कर दूंगा नहीं पिता श्री नहीं ऐसे कठोर कठोर शब्द सुनना भी मेरे लिए अब कर्म है मैं जन्म जन्मांतर के लिए सदार शिव को पती के रूप में सुईकार कर चुकी हूं अब अन्यक किसी के कलपना करना अत्वा नाम सुनना एथी धर्म और चरित्र के विरुद्ध है विरुद्ध पार्वती अपनी वानी पर सियम रख और साथ ही अपने माता-पिद्दा की मरियाधा का ध्यान भी रख तेरे शब्द और तेरी वाणि सब कुछ तेरी आयू से आगे-आगे भाग रहे हैं मैंने क्या किया है Ma अब तक तो विशेश कुछ नहीं किया थ है पर आगे जो कुछ तु करने का विचार कर रही है क्या वो उच्छे थे तु राजकुमारी है, राज महल में राज पाठ के मद्ध तेरा पालन पोशन हुआ है शिव के निमित, शिव आराधना, और तपस्या करने के अनुमती मैं तुझे सर्वता नहीं दै सकती मैं तेरे कोमल तन को तपस्या की अगनी में तुझे कभी नहीं जोगने दूंगी कभी नहीं जोगने दूंगी और फिर एक राजकुमारी का किसी योगी के साथ इस प्रकार का रागात्मक संबंद क्या ये राज परिवार के लिए शोबा की बात है इसमें अशोबनी क्या है ह कोमल राजकुमारी का कठोर योगी से नुराख आज तक देखा सुना नहीं गया जो आज तक नहीं हुआ वह भविशी में होगा तो अनुचित होगा ऐसा किस रिशी अत्वा मुनी ने कहा है तुम तर्क बहुत करने लगी हो पारवती अपने उचित वक्ष को प्रमारित करने का प्रयत में तर्क नहीं होता मैंनाक तुम और तुम्हारी मां दोनों शांत होगा हट प्रोध और उतेजना से हम किसी निर्णे पर नहीं पहुंच सकूंगे कि मैंने निर्णे लिया है कि पारवती को तपस्या की अनुमति देदेनी चाहिए कि पिताउच्वी aut 살짝 ह कि अश्यायशा बिचार कतिया है कशत तो कि मेरे किसी निर्णे और जाने कि आत्याव इंदेर पर पार्मारु technically कि अब मुझे आक्या दे पिताफ्री कि ऐभुत मुझे और में तुम्हें अकेले जाने कि आक्या नहीं दूंगा जयां और विजया भी तुम्हारे साथ जयां अब मुझे आक्या दे मामा पारवती मेरी पुत्री मेरी पुत्री यह स्थान उप्योगत है यहां शामती भी है और एकार भी है यह स्थान प्रामनी होगी ऐसे इस्थान पर एकार भी होकर तब कर सकते हैं मैं यहीं बैटकर तपस्या करूँगैं यहां तपस्या करेंगी एकेली इस गोर सुझाण में यह इस प्रामनी मे नहीं परवती, हम तुम्हें यह अकेला छोग नहीं जा सकते। महराज और महराणी को क्या उत्तर दोंगे? इसका दिया हुआ उत्तर हिवाहां में दे देंगे। इंतु क्यों दे और क्यों जाए इसे अकेला छोगे। लेको तुम्हारा ये हट उचित नहीं है और तुम्हारे सारे हट उचित है। तुम दोनों भाव यमन मर्व पहो, मुझे नेरा करतवी करने दो, भावग होकर करतव युद खून नहीं हो सकते। अब तुम दोनों चाओं अब मुझे भी दुर्बल बनाओगी मैंने कहा ना मैं यहां तपस्या करने आई हूं और उसके लिए निर्भैता द्रड़ता और संकल्प के आवशकता होती है अब चाओ तुम दोनों हमारा मन नहीं मानता पार्वती मन की मत सुनो बुद्धी से काम लो क्या शिव की आराधना करने वालों को कोई भै हो सकता है शिव मेरे साथ है तो मिश्चिंत होपर जाओ जैसी तुम्हारी अच्छा किन्तु समय समय पर हम तुम्हारी जानकारी लेते रही हूं ओम नमाशी वालों ओम नमाशी वालों